स्वागतम सुस्वागतम। स्वागत है मित्रों आपका हमारे YouTube channel Dalithoan Ki Kahaniyah में। चलिए Acharya Kolakaluri Enoch जी की कहानियों का रसानंद लेते हैं। हमारे गांव का लड़का डॉक्टर की पढ़ाई पढ़कर गांव को आकर हमारे रोगों को ठीक करेगा और उनको अपने ही व्यक्ति की चिकित्सा उपलब्ध होगी, कह मुंसब ने सोचा था। किंतु वह मुंसब के पास ही गांव के नौकर के रूप में काम कर रहा था। यह देख मुंसब को भी दुख हुआ करता था, लेकिन वह क्या कर सकता है। मुंसब ने उसे प्रेम से दुखी होकर क्रोध से डांट कर कहा, निराश मत हो, जो तुम्हारे पास है उससे तृप्त हो, बिगाड़ो या बिगड़ो मत। किंतु सुधाकर उसके सामने बैल की तरह सिल हिलाकर गौ माता की तरह चले जाया करता था। उसे अपनी स्थिति पर ना क्रोध आता था और ना ही आक्रोश होता था। किसी को गाली नहीं देता था, मारता न था, अपने आप में कुंठित होकर रह जाता था, कुमला जाता रहता था। यह दुख और वेदना को कम करने के लिए पी जाता था। पत्नी और बच्चों वाले हो तुम अपनी ही हानि करके कुंठित होकर मरमरा कर उनको अनाथ मत करो, कह मुंसब ने उसे कितनी ही बार समझाया। सुधाकर राव ने ना हाँ कहा और ना ही ना कहा, छोड़ दूंगा कह भी नहीं कहा, कोई जवाब उसने नहीं दिया। दुखी मन से बस चला गया। आत्महत्या हो तो क्षणों में फल मिलता है, लेकिन इस बढ़ते हुए मरण की चर्या बहुत ही दुखदायक है। इतनी हिंसा को सहने का मार्ग क्यों चुना है, किसी को मालूम नहीं है। शराब पीना अपने आप में उतना हानिकारक नहीं हो सकता है, लेकिन जीना नहीं चाहिए, जीने का मार्ग नहीं है, जीने की आवश्यकता नहीं है। मरने के लिए निश्चय कर लेने की तरह, जीते हुए व्यक्ति की तरह करना संभव नहीं लगता है।
कितने ही लोगों ने कितनी ही अच्छी बातें बताकर देख लिया है, लेकिन कोई फल नहीं मिला। किसी ने भी उपदेशों ने काम नहीं किया। ताड़ी के पीने पर या पानी के पीने पर या चलने पर सारे संसार के प्रति उसे आक्रोश की भावना, द्वेष की भावना होने लगी थी और लोगों ने उसे पागल समझ लिया था। उसे किसी पर प्यार नहीं है। पत्नी का प्रेम, बच्चों का प्रेम, सौतली और प्यार भरी बातों की तरह तोतली बातें सुनना। कोई भी उसके हृदय को विचलित नहीं कर पा रहे थे। आक्रोश, गुस्सा और द्वेष किसी और पर नहीं है, पर कोर्ट पर है। क्या वह कोर्ट को मार सकता है, डांट सकता है, डंडे से मार सकता है, क्या चाकू से काट सकता है? अपनी हानि करने वाले का आक्रोश गले को दबाने जैसा कर सकता है, लेकिन किसी और की हानि नहीं कर सकता है। यदि कुछ भी कर सके तो कोर्ट को क्या कर सकता है, उससे भी हाई कोर्ट को क्या कर सकता है। पूरे हाई कोर्ट पर गुस्सा नहीं है, केवल फैसले पर गुस्सा है। फैसला गलत है, ऐसा उसका विश्वास है। मित्रों, अब विलंब ना करें और हमारे इस साहित्यिक चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसके अंतर्गत अपलोड किए जाने वाली सभी कहानियों का रसानंद लें।